सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो? मैं आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हमें भाषा मनी यह बुक से अध्याय सात, विवेकी हंस, इस अध्याय का स्पष्टीकरण समझना है। सबसे पहले आपको पृष्ठ संख्या निकालना है बावन। यहाँ लिखिए कक्षा कार्य, यहाँ लिखिए तारीख और यहाँ लिखिए दिन। आपको आज की तारीख और दिन मेंशन करना है। तो आज हमें विवेकी हंस इस अध्याय का स्पष्टीकरण समझना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अध्याय सात, विवेकी हंस। विवेकी मतलब क्या होता है आपको पता है? विवेकी मतलब समझदार, समझदार हंस। गौतम बुद्ध को कौन नहीं जानता? यह पाठ उनके बचपन की एक ऐसी घटना बताता है जिससे उनके दयावान होने का पता चलता है। गौतम बुद्ध, आपने नाम सुने होंगे, है ना? तो गौतम बुद्ध के दयावान होने का हमें इस पाठ में पता चलेगा। और यह घटना कब की है? उनके बचपन की। ओके, पहला दृश्य, बगीचे में घूमते हुए राजकुमार सिद्धार्थ। यह राजकुमार सिद्धार्थ है जिन्हें हम क्या कहते हैं? गौतम बुद्ध। तो वह बगीचे में घूम रहे थे। तभी क्या हुआ, सिद्धार्थ ने कहा, आहा, कितनी ठंडी हवा चल रही है, चारों ओर फैली हरियाली कितनी सुखद है, फूलों की सुगंध से पूरा बगीचा महक रहा है। सिद्धार्थ गौतम बुद्ध वहाँ बगीचे में घूम रहे थे, तभी ठंडी हवा चल रही थी। तभी उन्होंने क्या कहा कि आहा, कितनी ठंडी हवा चल रही है, चारों ओर फैली हरियाली कितनी सुखद है, कितनी अच्छी लग रही है। फूलों की सुगंध, सुगंध मतलब खुशबू, फूलों की सुगंध से पूरा बगीचा महक रहा है। तभी उन्होंने कहा कि फूलों की खुशबू आ रही है और उससे बगीचा कैसे लग रहा है, महक रहा है। तभी एक घायल हंस आकाश से नीचे गिरा। सिद्धार्थ उसके पास पहुंचकर उसे उठाते हुए। तभी क्या हुआ, अचानक एक घायल हंस आकाश से नीचे गिरा और सिद्धार्थ उसके पास पहुंचकर उसे उठाते हुए कहते हैं, अरे यह क्या, इसका स, इसका शरीर तो बांध से बिंधा हुआ है। तभी सिद्धार्थ उस हंस को देखते हुए क्या कहते हैं कि अरे यह क्या, इसका शरीर तो बांध से बिंधा हुआ है। यहाँ दिख रहा है आपको चित्र में, यहाँ है हंस और यहाँ है सिद्धार्थ। तो सिद्धार्थ क्या कहते हैं कि अरे रे, यह क्या हो गया, इसका शरीर तो बांध से बिंधा हुआ है, कितना लहू बह रहा है।
लहू मतलब रक्त। तभी वह कहते हैं कि इस हंस का कितना लहू बह रहा है, रक्त बह रहा है। पहले मैं इसका घाव साफ करता हूँ। तभी कहते हैं सिद्धार्थ कि इसका लहू बह रहा है, मैं इसका घाव साफ करता हूँ। वह बाण को निकालकर घाव साफ करता है। तभी सिद्धार्थ इस बाण को निकालकर इस हंस के घाव को साफ करते हैं। इस हंस को किसने बाण मारा? तभी उन्हें उन्हें लगा कि वह कहने लगे कि इस हंस को किसने बाण मारा। अभी आपको पृष्ठ संख्या निकालना है तिरपन। पीछे से आवाज आती है, कहाँ गया मेरा हंस? तभी वह सिद्धार्थ आश्चर्यचकित होते हैं। वह सोचने लगते हैं कि इस हंस को किसने मारा होगा। तभी क्या हुआ, उनके पीछे से किसी की आवाज आती है और वह कैसी आवाज आती है, कहाँ गया मेरा हंस। देवदत्त आता है, उसके हाथ में धनुष है। तभी पीछे से कौन आता है? देवदत्त। यह है देवदत्त और उसके हाथ में क्या है? धनुष। आपको दिखाई दे रहा है ना? हाँ, इसी को कहते हैं धनुष। देवदत्त देवदत्त ने कहा, सिद्धार्थ यह मेरा हंस है, इसे मुझे दे दो। तभी देवदत्त ने सिद्धार्थ से कहा कि सिद्धार्थ यह मेरा हंस है, इसे मुझे दे दो। सिद्धार्थ ने कहा, यह तुम्हारा कैसे हो सकता है? यह तुम्हारा कैसे हो सकता है? इसे मैंने बचाया है। तभी सिद्धार्थ कहते हैं कि यह तुम्हारा नहीं हो सकता, क्योंकि इस हंस को मैंने बचाया है। देवदत्त ने कहा, लेकिन इसे मैंने मारा था, इसलिए यह हंस मेरा है, मुझे दे दो। तभी देवदत्त ने क्या कहा कि नहीं नहीं, इस हंस को मैंने मारा था और यह हंस मेरा है, इसे मुझे दे दो। सिद्धार्थ ने कहा, नहीं नहीं, मारने वाले से बचाने वाले का अधिकार अधिक होता है। तभी सिद्धार्थ ने क्या कहा? सिद्धार्थ ने क्या कहा कि मारने वाले से बचाने वाले का अधिकार अधिक होता है। अधिकार मतलब हक। तो सिद्धार्थ ने कहा कि नहीं नहीं, यह हंस तुम्हारा नहीं है, क्योंकि मैंने इसको बचाया है, तो इस पर अधिकार किसका हुआ? मेरा हुआ। ऐसे सिद्धार्थ ने कहा। देवदत्त ने कहा, अधिकार मैं नहीं जानता, मुझे मेरा हंस दे दो। तभी देवदत्त ने कहा कि मुझे अधिकार नहीं जानना है, मैं नहीं जानता, मुझे मेरा हंस दे दो। सिद्धार्थ ने कहा, नहीं, मैं हंस नहीं दूंगा। तभी देवदत्त की बात सुनकर सिद्धार्थ क्या कहने लगे कि नहीं, मैं तुम्हें यह हंस नहीं दूंगा। अभी आपको पृष्ठ संख्या निकालना है चौवन।
देवदत्त ने कहा, क्या कहा? नहीं दोगे तो फिर आ जाओ मैदान में। तभी देवदत्त ने क्या क्या कहा? जब सिद्धार्थ ने कहा कि नहीं, मैं ये हंस नहीं दूँगा, तभी देवदत्त गुस्सा हो गए और उन्होंने क्या कहा? नहीं दोगे तो फिर आ जाओ मैदान में। मैदान में आना मतलब लड़ाई के लिए तैयार होना। तभी देवदत्त ने क्या कहा कि अगर तुम मुझे हंस नहीं दोगे तो तुम लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ, मेरा सामना करो। तभी मंत्री आकर उन्हें रोकते हैं। उतने में मंत्री आते हैं और उन्हें रोकते हैं। सिद्धार्थ ने कहा, सारी बात समझाकर आप ही बताइए मंत्री जी, यह हंस किसका है? सिद्धार्थ ने सारी बात मंत्री को बताई और क्या कहने लगे कि आप ही बताइए मंत्री जी, यह हंस किसका है? मंत्री ने कहा, इसका निर्णय तो राज दरबार में ही किया जाएगा। तभी मंत्री ने क्या उत्तर दिए कि इसका निर्णय निर्णय मतलब फैसला। तभी मंत्री ने कहा कि इसका फैसला तो राज दरबार में ही किया जाएगा। मंत्री दोनों को राजा के दरबार में ले जाते हैं। तभी मंत्री सिद्धार्थ और देवदत्त को राजा के दरबार में ले जाते हैं। दूसरा दृश्य, राजा शुद्धोधन का दरबार। मंत्री मंत्री ने कहा, महाराज की जय हो। महाराज, सारी घटना समझाते हुए अब आप ही निर्णय कीजिए कि हंस किसका है। तभी मंत्री देवदत्त और सिद्धार्थ यह कहाँ यह कहाँ पहुँचे? राज दरबार में। और शुद्धोधन शुद्धोधन राजा से कहने लगे मंत्री, उन्होंने सारी घटना समझाते हुए मंत्री ने शुद्धोधन राजा को सारी घटना बताई और सारी घटना बताने के बाद कहने लगे कि महाराज, अब आप ही निर्णय कीजिए कि यह हंस किसका है। अभी आपको पृष्ठ संख्या निकालना है पचपन। राजा ने कहा, दोनों राजकुमारों के बीच हंस को रख दीजिए, वह स्वयं सही पात्र चुन लेगा। पात्र मतलब व्यक्ति। तभी राजा ने क्या निर्णय लिए? उन्होंने क्या कहा कि दोनों राजकुमार कौन कौन से? देवदत्त और सिद्धार्थ। तो राजा ने कहा कि दोनों राजकुमारों के बीच हंस को रख दीजिए, देवदत्त और सिद्धार्थ के बीच में हंस को रख दीजिए और वह क्या करेगा? स्वयं ही सही व्यक्ति को चुन पाएगा।
हंस को बीच में छोड़ दिया जाता है, वह धीरे धीरे राजकुमार सिद्धार्थ के पास चला जाता है। तभी हंस को दोनों के बीच में रखा जाता है तो वह तब क्या होता है? वह हंस धीरे धीरे सिद्धार्थ सिद्धार्थ के पास जाता है। मंत्री ने कहा, देखिए महाराज, निर्क्षीर विवेकी हंस ने स्वयं ही निर्णय कर दिया। वह तो सिद्धार्थ के पास चला, वह तो सिद्धार्थ के पास चला गया। तभी मंत्री ने क्या कहा कि महाराज देखिए, निर्क्षीर विवेकी मतलब समझदार। तभी मंत्री ने कहा कि महाराज देखिए, हंस ने स्वयं ही निर्णय कर लिया, स्वयं ही निर्णय कर दिया। निर्णय मतलब फैसला। तो मंत्री ने कहा कि महाराज देखिए, इस समझदार हंस ने स्वयं ही फैसला कर दिया और वह सिद्धार्थ के पास चला गया। राजा ने कहा, हंस सिद्धार्थ का हुआ। तभी राजा क्या कहने लगे कि यह हंस किसका है आप? सिद्धार्थ का। क्यों कहा? क्योंकि वह हंस स्वयं ही अपना निर्णय कर सिद्धार्थ के पास चला गया। इसलिए राजा ने कहा कि यह हंस किसका हुआ? सिद्धार्थ का हुआ। सभी लोग महाराज की जय हो, महाराज की जय हो, ऐसे कहने लगे। सभी लोग महाराज की जय जयकार करने लगे। सिद्धार्थ हंस को उठाकर चला गया। फिर क्या किया हंस को सिद्धार्थ ने? अपने पास उठाकर वहां से चले गए। अतः हंस के व्यवहार ने बता दिया कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। हंस की इस सीख ने हमें क्या सिखाया? क्या सिखाया कि हंस के इस व्यवहार ने हमें क्या बताया कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। यह हमें इस पाठ से सीख मिली है। यहाँ लिखिए, गृह कार्य पढ़िए। आपको इस अध्याय का अच्छे से पठन करना है और मुझे आशा है कि आपको इस अध्याय का स्पष्टीकरण समझा होगा। आपका गृह कार्य है इस अध्याय को ध्यानपूर्वक पढ़िए और स्पष्टीकरण समझिए। मिलते हैं नेक्स्ट पीरियड में, तब तक के लिए बाय।